हेलो बच्चा लोग, welcome to the channel Eduniti. मेरा नाम मोहित गोयनका है और मैंने आईआईटी खड़गपुर से इंजीनियरिंग किया है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Electromagnetic Induction PYQs on JEE Main 2020। Yes, JEE Main 2020 के सारे के सारे प्रॉब्लम्स को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। और जिन बच्चों को नहीं पता है, हम लोगों ने already rotation, centre of mass, Laws of Motion, Kinematics, Gravitation, Current Electricity, इनके भी PYQs अपलोड कर दिया है। आ, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो, ये हमारा पहला सवाल है। इसमें हमें कहता है कि consider a circular coil of wire carrying a constant current I, ठीक है, forming a magnetic dipole. The magnetic flux through an infinite plane that contains the circular coil and excluding the circular coil area is given by phi I. तो पहले तो एक छोटा सा इसका फिगर बना लेते हैं। हमें कहता है कि आपके पास एक सर्कुलर कॉइल है, राइट, सर्कुलर कॉइल है और इसके अंदर, अ, कुछ, अ, करंट फ्लो कर रहा है। Let us से करंट कुछ इस तरीके से इसमें फ्लो कर रहा होगा, ठीक है। And we have to consider एक infinite plane which lies in this circular plane, ठीक है। तो एक इनफाइनाइट प्लेन हमने इस तरीके से कंसिडर कर लिया। इसको इस तरीके से कर्व इसलिए बना रहे हैं to show that this is a infinite plane, ठीक है। अच्छा, फिर हमें कहता है जो फ्लक्स फाई आई है, this is flux through this infinite sheet. ये जो इनफाइनाइट प्लेन है ना, इसके थ्रू का फ्लक्स है ये फाई आई। सर्कुलर एरिया को एक्सक्लूड करना है, सर्कुलर एरिया को एक्सक्लूड करना है, ठीक है। उसके आगे हमें कहता है the magnetic flux through the area of circular coil is phi naught. Which of the following option is correct? पहले तो हम ये समझ लेते हैं, पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि इस सर्कुलर कॉइल के कारण मैग्नेटिक फील्ड किस तरीके से होगा। तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड होगा that will be similar to a short dipole, due to a short dipole. जैसा उसका होता है वैसा ही इसका भी होगा, ये हम लोग जानते हैं। यहाँ पे हमें पहले से बोला है it is a magnetic dipole, ठीक है। तो इसका फील्ड लाइंस किस तरीके से होगा, इसका फील्ड लाइंस कुछ इस तरीके से होगा। ध्यान से देखिए, इसका जो फील्ड लाइंस है कुछ इस तरीके से होगा। ये उस इनफाइनाइट प्लेन के अंदर गया और फिर यहाँ से बाहर आ गया। ये डॉटेड दिखा रहे हैं to show that it is going inside, इस पॉइंट पे अंदर जा रहा है, राइट। इस तरीके से ही इसका फील्ड लाइंस होगा।
ठीक है, तो ये फील्ड लाइंस को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसका फील्ड लाइंस ऐसा है। अब एक बारी आप ये समझ जाते हैं फिर आंसर करना कोई मुश्किल बात नहीं है। फ्लक्स होता है basically number of field lines crossing the surface, crossing the area. आप अगर ध्यान से देखें, आप अगर ध्यान से देखें तो जितना नंबर ऑफ लाइंस इस सर्कुलर कॉइल से पास कर रहा है, यहाँ मैंने टोटल वन टू थ्री फोर बनाया है, हम और भी बना सकते थे। यहाँ पे चार लाइंस है तो चार लाइंस ही इस इनफाइनाइट प्लेन को क्रॉस कर रहा है। यानी कि जितना फ्लक्स मैग्नीट्यूड वाइज, जितना फ्लक्स उस सर्कुलर कॉइल के थ्रू है उतना ही फ्लक्स आपका इस इनफाइनाइट प्लेन से भी है। तो मैग्नीट्यूड के सेंस में, मैग्नीट्यूड के सेंस में फाई आई और फाई नॉट दोनों सेम होना चाहिए, लेकिन, लेकिन सर्कुलर कॉइल में जो फील्ड लाइंस का डायरेक्शन है और इनफाइनाइट प्लेन में जो फील्ड लाइंस का डायरेक्शन है वो अपोजिट है। इसमें इनटू है और इसमें आउट है, यहाँ से निकल रहा है और यहाँ पे अंदर जा रहा है, यानी कि एक नेगेटिव साइन भी लगाना होगा। So a very good conceptual question. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करते हैं ये सवाल सबको ज़रूर समझ में आया होगा। अब ये आपके सामने क्या है देखिए, question number two, a planar loop of wire rotates in a uniform magnetic field. Initially T is equals to zero. The plane of the loop is perpendicular to the magnetic field. ऐसा फिगर में हमने दिखा भी दिया है। ये आपके पास एक लूप है, लूप का यहाँ पे कोई शेप नहीं बोला है तो अपने मन से हमने यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर शेप बना दिया। फील्ड जो है वो इस, इस सरफेस के परपेंडिकुलर है तो दिखा दिया हमने। If it rotates with a period of ten second about an axis in its plane, then the magnitude of induced EMF will be maximum and minimum at what times? अच्छा, बढ़िया एकदम। तो हमें, हमें एक तरीके से ओमेगा दे दिया गया, आपको ये बात समझ में आ रहा है? हमें टाइम पीरियड दे दिया है टेन सेकेंड, सो बेसिकली हमको ओमेगा भी बता दिया गया है which is two pi by capital T. अच्छा, अब ये कॉन्सेप्ट हमें इवन एनसीईआरटी में भी पढ़ाया जाता है। This is basically how a generator produces electricity. आपके पास एक लूप है जो कि मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट कर रहा है, ठीक है। इस समय, इस समय अगर आप ध्यान से देखें तो area vector and magnetic field vector they are making an angle zero degree. उनके बीच का एंगल इस समय जीरो डिग्री है, इस समय जीरो डिग्री है। एरिया वेक्टर भी अगर हम इनटू द प्लेन मान लें, मैग्नेटिक फील्ड भी इनटू द प्लेन है, तो दोनों के बीच का एंगल अभी जीरो डिग्री है। कुछ समय बाद after some time T at time t, at time t हमें पता है कि ये लूप थोड़ा सा रोटेट कर गया होगा। लेट अस से रोटेट करने के बाद इसका सिचुएशन कुछ ऐसा है। Try to understand the diagram, this is a bit of three D diagram over here. तो इस तरीके से ये जो लूप है वो थीटा एंगल से रोटेट किया है, और थीटा क्या होगा, इसका एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, तो क्या हम थीटा को ओमेगा टी बोल सकते हैं? एकदम सर, आराम से कह सकते हैं। एक बार जब ये थीटा एंगल से रोटेट कर गया है तो क्या हम कह सकते हैं that now, now angle between area vector and magnetic field vector is theta which is equal to omega t. बढ़िया एकदम, है कि नहीं? अब एरिया वेक्टर आपका कुछ इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में है, तो अब एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में भी एंगल हो गया होगा आपको omega t. So at this time what is the flux? Flux हो जाएगा आपका बी ए कॉस थीटा, तो थीटा की जगह लिख देंगे हम ओमेगा टी, है कि नहीं? फ्लक्स क्या होता है? बी डॉट ए, तो B A cos omega t लिख दिया हमने, right. Now what is induced E M F? Induced E M F minus d phi by d t तो होता है, इसे आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना आ जाएगा? B A omega sine omega t, B A omega sine omega t, ठीक। तो ये बात हमें पता होनी चाहिए कि जब भी आपके पास ऐसा कोई सवाल आए, इस तरीके का सवाल आगे और आने वाला है, इसलिए यहाँ पे हमने इसे अच्छे से डिराइव करके समझ लिया कि अच्छा अगर आपके पास एक लूप है और उसमें कुछ एन नंबर ऑफ टर्न्स है, यहाँ पे मान लेते हैं कि नंबर ऑफ टर्न्स वन ही है, तो आपका जो ईएमएफ होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा, that is going to be B A omega sine omega t, B A omega sine omega t, जहां पे हम इस बी ए ओमेगा को ई नॉट बोल सकते हैं, this is sine omega t, E naught is nothing but B A omega, ठीक है। एक बार हमने ये इक्वेशन डिराइव कर लिया तो आपको अब एसएचएम से कोरिलेट करने से सवाल सॉल्व हो जाएगा। एसएचएम में भी इक्वेशन कुछ ऐसा ही आता था, है ना, सिंपल हार्मोनिक मोशन में भी इक्वेशन ऐसा ही आता था, राइट। तो ये फंक्शन ईएमएफ मैक्सिमम कब होता है, ईएमएफ मैक्सिमम कब होगा? This is just like x is equal to A sine omega t, A sine omega t. तो एक्स मैक्सिमम कब होता है? जब आपका एम्पलीट्यूड हो, यानी कि साइकिल आपका मीन पोजीशन से चालू हो रहा है, इट गोज टू एक्सट्रीम। कितने टाइम में जाता है एक्सट्रीम पे? टी बाई फोर पे। ये टी बाई फोर टाइम पे एक्सट्रीम पे जाता है, और दोबारा ये मीन पे कितने टाइम बाद आता है? टी बाई टू टाइम बाद। समझ में आ रहा है?
टी बाई फोर टाइम पे ये एक्सट्रीम पे जाता है, यानी कि जो मैक्सिमम होगा, जो मैक्सिमम होगा that occurs at T by four, और जो मिनिमम होगा that occurs at T by two, और टी तो हमको पता है टेन सेकेंड्स, यानी कि मैक्सिमम होगा टू पॉइंट फाइव सेकेंड बाद और मिनिमम होगा पाँच सेकेंड बाद, पाँच सेकेंड बाद, right. So option number D is the answer. तो अगर किसी बच्चे को ये इक्वेशन डायरेक्टली पता था तो वो सीधे इस सवाल का आंसर लिख सकता था बाय the analogy, लेकिन ये डेरिवेशन, ये फॉर्मूला कहाँ से आ रहा है ये जानना ज़रूरी है, सीबीएसई के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, जेईई मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। आगे इस तरीके के और भी सवाल हम लोग देखेंगे, ठीक है। I hope यहाँ तक की बात क्लियर है that how have we correlated it and then found out कि मैक्सिमम और मिनिमम कब कब होगा ईएमएफ इंड्यूस्ड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, question number three. Question number three में हमसे क्या कहता है, at time t equals to zero magnetic field is one thousand gauss is passing perpendicular through the area defined by the closed loop, है ना। यहाँ पे डायग्राम में दिया है लूप आपको। If the magnetic field reduces linearly to 500 gauss, right, तो आपको सबसे पहले दे रहा है कि इनिशियल मैग्नेटिक फील्ड था 1000 गॉस, और 1 गॉस कितना होता है tesla, ten to the power minus four tesla, तो इसे ten to the power minus four से मल्टीप्लाई भी कर दिया। फाइनली आपका कहता है कि 500 गॉस है, that is this much tesla, right. और कितने टाइम में ये चेंज आया है, तो ये चेंज आया है आपको पाँच सेकेंड में। हमसे इंड्यूस्ड ईएमएफ पूछता है, तो ये इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालने से पहले हमें ये एरिया भी तो जानना है, फ्लक्स का यहाँ पे रोल आएगा तो ये एरिया भी चाहिए। तो ये एरिया क्या हो जाएगा, ये शेडेड एरिया, ये शेडेड एरिया क्या हो जाएगा, इस रेक्टेंगल का एरिया माइनस ट्राइंगल का एरिया दिखाई दे रहा है, ये रेक्टेंगल का एरिया निकाल लीजिए और उसमें से, उसमें से हमें ये वाले ट्राइंगल और ये वाले ट्राइंगल का एरिया को सब्ट्रैक्ट करना होगा, राइट। तो चलिए करते हैं। So this area is equal to length into breadth, sixteen into four minus two times, ऐसा ऐसा दो ट्राइंगल है, हाफ इंटू बेस हो जाएगा आपका चार और एल्टीट्यूड हो गया दो। So this is sixty four minus this is how much, eight, and this becomes how much, fifty six centimetre square. Unit space जरूर ध्यान दीजिएगा। So this becomes fifty six into ten to the power minus four, ठीक है। ये आपका एरिया आ गया। So what is E M F? E M F is minus delta phi by delta T, right. And what is phi? Phi क्या होता है, बी इंटू एरिया। तो डेल्टा फाई को क्या लिखोगे, ए कॉमन निकाल लो। So B final minus B initial divided by delta T, right. अब यहाँ पे वैल्यूज पुट कीजिए, minus fifty six times ten to the power minus four, B final है अपना पाँच सौ into ten to the power minus four minus one thousand into ten to the power minus four whole divided by five, whole divided by five, ठीक है, राइट। इसको आप जब सॉल्व करेंगे, इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो ये बड़ा आसानी से आपको आ जाएगा 56 into ten to the power minus six volt, which is basically 56 micro volts, and this is going to be option number C. Option number C. यहाँ पे इसे ध्यान से इफेक्टिवली कैलकुलेट कीजिए, आपका आंसर आ ही जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में हमें कहता है a long solenoid of radius R carries a time dependent current which is this much. A ring of radius 2R is placed coaxially near its middle. ठीक है, रिंग का रेडियस सोलेनॉइड के रेडियस से ज़्यादा है। सो बेसिकली आपको कहता है कि आपके पास इस तरीके का एक सोलेनॉइड है, राइट, और आपके पास एक रिंग है जिसका रेडियस इसका डबल है और कहीं तो मिडल में रखा है कोएक्सियली, तो इस तरीके से रखा हुआ है। थोड़ा सा और इसे चपटा कर देते हैं, ठीक, बढ़िया एकदम। अच्छा, determine the time interval, sorry, during the time interval, uh, 0 to 1, the induced current and induced EMF in the ring change as, right? Induced EMF और induced current के बारे में हमसे जानकारी पूछा है, ठीक है। अच्छा, अगर हम इसका साइड व्यू बनाएं, मान लीजिए कि कोई ऑब्जर्वर यहाँ से चीज़ों को देख रहा है, तो उसको क्या दिखाई देगा? उसको बेसिकली दो कंसेंट्रिक सर्कल्स दिखाई देंगे, एक तो बड़ा वाला बाहर वाला और एक सोलेनॉइड का ये सर्कल। Now why this is important, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड जो है, मैग्नेटिक फील्ड जो है, अज्यूमिंग कि एक आइडियल सोलेनॉइड है, सवाल में दे रहा है लॉन्ग सोलेनॉइड, तो जो भी फील्ड होगा वो इसी सर्कल के अंदर होगा। मान लीजिए कि इस तरीके से इस सर्कल के अंदर फील्ड है, राइट। Now what is, what is the magnitude of this field? ये फील्ड होगा कितना? ये फील्ड आपका कुछ होगा mu naught N into I, N into I, और आई हमें दिया हुआ है, ठीक है, उसे बाद में सब्स्टिट्यूट कर देंगे हम लोग। अच्छा, so what is the flux through the outer loop? Flux कितना होगा? Flux is basically B times area, B times area, right. So mu naught N I, mu naught N I, और एरिया तो इस छोटे वाले सर्कल का ही लेंगे क्योंकि उतने ही एरिया से फील्ड पास कर रहा है, बड़े वाले का टू आर रेडियस नहीं ले लेंगे, that is the confusion, वो नहीं करना है। So this becomes pi r square, this becomes pi r square. ठीक है, एकदम बहुत अच्छा। तो यहाँ से हम फ्लक्स को लिख सकते हैं mu naught N pi R square और आई को हम लिख सकते हैं I naught T one minus T, right. Now we just need to differentiate it. E M F अपना होता है minus D phi by D T, तो यहाँ से हम ई एम एफ को लिख सकते हैं this becomes mu naught N pi R square I naught. So this is what, this is basically T minus T square, है ना। T into one minus T को हम टी माइनस टी स्क्वायर लिख सकते हैं। तो इसका डिफ्रेंशिएशन कीजिए, टी का वन हो जाएगा और टी स्क्वायर का टू टी हो जाएगा और एक माइनस साइन यहाँ पे रहना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका इंड्यूस्ड ई एम एफ है, ये आपका इंड्यूस्ड ई एम एफ है। और मान लीजिए कि इस बड़े वाले का रेजिस्टेंस आर है तो इंड्यूस्ड करंट भी निकल जाएगा, कोई तकलीफ नहीं है। इंड्यूस्ड करंट हो जाएगा आपका ई आर बाई रेजिस्टेंस। अब आप ध्यान से देखिए, अब आप ध्यान से देखिए, पहला ऑप्शन बोलता है direction of I R remains unchanged and V R is zero at T equals to point two five. Point two five का मतलब क्या है, बेसिकली वन बाई फोर है, ठीक है, या पॉइंट टू फाइव जो भी है, जो लिखना लिखे। तो अ-, अगर आप टी की वैल्यू यहाँ पे पॉइंट टू फाइव पुट करते हैं तो ये आपको वन माइनस पॉइंट फाइव है, which is not at all zero, यानी कि पहला ऑप्शन तो वैसे ही गलत है, सेकेंड वाला पार्ट सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, राइट। कहता है कि V R is maximum at point five. भैया जब आप टी की जगह पॉइंट फाइव पुट करोगे तो ये E M F induce zero हो जाएगा, तो मैक्सिमम कहाँ से हुआ? मैक्सिमम तो तब होगा जब टी की वैल्यू जीरो होती है, राइट। या इसके मैग्नीट्यूड के सेंस में जाइए तो जब टी को आप और बढ़ाते जाओगे तो वी की वैल्यू और बढ़ जाएगी, तो ये तो ऐसे ही गलत है, पॉइंट फाइव पे तो जीरो हो रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप सी को चेक कीजिए, डी को चेक कीजिए, तो आपको डी ऑप्शन में कुछ अच्छा ही दिखाई देगी। V R is zero at what point five, हाँ हाँ सेटिस्फाई हो रहा है। Direction of I R reverses, वो भी सही बात है, वो भी सही बात है, क्योंकि जब आप, जब आप ज़ीरो से लेके पॉइंट फाइव तक जाओगे टाइम को लेके, तो ये वाली क्वांटिटी पॉजिटिव रहने वाली है, राइट। और जब आप पॉइंट फाइव से ज़्यादा पुट करोगे इसमें कोई value, right, for example point six put करो तो ये कितना हो जाएगा, one minus one point two which becomes minus point two. So basically sign change हुआ ना, साइन चेंज का मतलब है कि करंट का दिशा, करंट का डायरेक्शन बदला होगा। So option number D is the correct answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, बढ़िया सवाल एकदम। An elliptical loop having a resistance capital R of semi-major axis A and semi-minor axis B is placed in a magnetic field as shown in the figure. If the loop is rotated about the x-axis with angular frequency omega, the average power loss in the loop due to Joule heating is. Interesting question.
तो कुछ देर पहले हमने एक सवाल सॉल्व किया था जहाँ पे एक लूप था, वो एक मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट कर रहा था। यहाँ पे भी कुछ वैसा ही कहानी है, इंड्यूस्ड ईएमएफ बिल्कुल वैसा ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी अगर आप ध्यान से देखें तो हम फ्लक्स को लिख सकते हैं at any time t, this is going to be B A cos omega t, right. यहाँ पे फ़र्क ये पड़ा कि ये जो एरिया है ना, वो एरिया अब एलिप्स का एरिया होगा, सर्कल तो है नहीं। और एलिप्स का एरिया क्या होता है, pi into A B, right. So this becomes B pi A B cos omega t, right. So induced EMF कितना हो जाएगा, minus d phi by d t, यानी कि E is equal to B pi A B omega sine omega t, ठीक है, बढ़िया एकदम। तो ये हमारा आ गया ईएमएफ, ये हमारा आ गया EMF which is a sinusoidal function. So E को हम लोग लिख रहे हैं E naught sine omega t. अब यहाँ पे थोड़ा सा कंपेयर करने का ज़रूरत है, अदरवाइज ये सवाल में तो फिर फंस जाएंगे। Let me explain what do we need to compare. पहले तो ये ई नॉट को साइड में लिख दिया B pi A B omega, ठीक है। अब सिंपल तरीका जो होता है पावर को निकालने का, एवरेज पावर निकालने का, एवरेज पावर को निकालने का तरीका क्या है कि आप इंस्टेंटेनियस पावर का इस्तेमाल कीजिए। You do integral P D T over integral D T. Now this is the standard way of finding average power. यहाँ पे पी क्या है, बेसिकली आपका इंस्टेंटेनियस पावर है, राइट। ये क्या है, this E is your instantaneous EMF. इसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग, इसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग इंस्टेंटेनियस करंट निकाल सकते हैं, राइट। और फिर इंस्टेंटेनियस पावर आ जाएगा ई इंटू आई करके, ई इंटू आई करके। या फिर आप ऐसा कर लो कि instantaneous power is equal to E square by resistance of this, uh, uh, elliptical loop, जो हमको कैपिटल आर यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। तो वैसे निकाल सकते हैं हम लोग। This is your instantaneous power. Average निकालना है तो इस तरीके से आपको फॉलो करना पड़ेगा। ऊपर में आपका टोटल हीट प्रोड्यूस हो गया और नीचे में टोटल टाइम टेकन हो गया। So total heat produced upon total time taken is going to be your average power, ठीक है। लेकिन ऐसा करने जाएंगे तो इंटीग्रेशन के जाल में फंसेंगे, समय ज़्यादा भी लगेगा। तो क्या तरीका है, क्या तरीका है, ध्यान से सोचिए। ऑल्टरनेटिंग करंट में हम लोग ऑलरेडी एवरेज पावर को पढ़ चुके होते हैं। ऑल्टरनेटिंग करंट में हम लोग एवरेज पावर को जानते हैं। This is basically given by E R M S into I R M S into cos phi, right, where cos phi is your power factor, power factor, right. अब यहाँ पे कोई इंडक्टर और कैपेसिटर तो है नहीं, राइट। तो यहाँ पे पावर फैक्टर क्या हो जाएगा, बेसिकली वन ही हो जाएगा अपना, है ना, सिर्फ रेजिस्टेंस ही तो है, तो कॉस फाई आपका वन हो जाएगा। तो हम क्या इस चीज़ को लिख सकते हैं, E square R M S divided by R, I R M S को लिख दिया E R M S by capital R. तो ये हम वहाँ पे जानते हैं एवरेज पावर होता है, राइट। और ये ई आर एम एस होता क्या था, यहाँ पे भी तो साइनोसॉइडल फंक्शन के लिए हम लोग डिराइव किए थे ई आर एम एस, तो ये ई आर एम एस को हम लोग क्या बोलते हैं, E naught by root two, याद है। So this becomes E naught square divided by two R. So we can exactly apply the same equation over here and get the answer directly. तो हमारा पी एवरेज कितना हो जाएगा, E naught square, E naught क्या है, ई नॉट तो ये रहा, तो पुट कीजिए इसको, तो ये हो जाएगा आपका B square pi square A square small b square omega square divided by two R, and this is the answer which is option number A. आगे बड़ी आसानी से, लेकिन अगर उस इंटीग्रेशन के चक्कर में फंसते तो समय भी ज़्यादा जाता और हो सकता कि मिस्टेक करके सवाल को छोड़ आते हम लोग। ठीक, चलिए आगे बढ़ते सवाल को लेके। Next question, question number six. Question number six में हमसे कहता है कि आपके पास एक स्मॉल बार मैग्नेट है which is moved through a coil at constant speed from one end to the another. ठीक है, तो ये सवाल को बिना पढ़े भी समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है। आपके पास यहाँ पे एक मैग्नेट है, right, this is the magnet, let us say, let me take a bold colour over here. हाँ, इस तरीके से आपके पास एक मैग्नेट है और उस मैग्नेट को हम लोग इस सोलेनॉइड के अंदर पास करा रहे हैं। ठीक है, तो हमसे ये जो गैल्वेनोमीटर है यहाँ पे उसका डिफ्लेक्शन पूछ रहा है जब ये मैग्नेट एंटर कर रहा था, जब ये magnet completely inside the solenoid है, और जब ये मैग्नेट सोलेनॉइड को एग्जिट करने जा रहा है। इन तीनों सिचुएशन में हमसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा डिफ्लेक्शन पॉसिबल है। So this question is very easy, अगर बेसिक कॉन्सेप्ट पता है फैराडे का तो पता होगा। जब ये कंप्लीटली इनसाइड है, कंप्लीटली इनसाइड है, then there is no change in flux, right. अगर फ्लक्स में कोई चेंज ही नहीं है तो डिफ्लेक्शन होना ही नहीं चाहिए, यानी कि ये वाला तो सही हो सकता है, ये वाला हो सकता है और ये वाला भी हो सकता है सही। बहुत बढ़िया, ठीक है, ऑप्शन ही ऐसा दिया है। जब ये एंटर कर रहा है तब फ्लक्स चेंज हो रहा होगा, तो डिफ्लेक्शन तो हुआ होगा, डिफ्लेक्शन तो हुआ होगा। यहाँ दिखाता है कोई डिफ्लेक्शन नहीं तो नॉट पॉसिबल, यहाँ दिखाता है कोई डिफ्लेक्शन नहीं तो नॉट पॉसिबल। तो ऐसे ही रूल आउट से हो गया कि ऑप्शन नंबर सी ही होना चाहिए आंसर। ठीक है, और आखिरी भी चेक कर लीजिए, जब ये बाहर एग्जिट कर रहा होगा तो फ्लक्स फिर से चेंज हुआ है, यानी कि डिफ्लेक्शन हुआ है, और अपोजिट डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन होना चाहिए। एंटर करते वक्त अगर एक डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन है तो निकलते वक्त किसी और डायरेक्शन में, दूसरे डायरेक्शन में ही आपको डिफ्लेक्शन आना चाहिए गैल्वेनोमीटर का, और ऐसा यहाँ पे हो रहा है। बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven. Question number seven में हमसे क्या कहता है कि आपके पास एक इनफाइनाइट लॉन्ग स्ट्रेट वायर है। This is the infinite long straight wire carrying current I. One side of the open rectangular loop and a conductor C with the sliding conductor are located in the same plane. ठीक है, तो आपके पास इस तरीके से एक लूप है और ये जो रेजिस्टेंस वाला स्लाइडर है ये स्लाइड कर सकता है। ठीक है, तो ये we velocity से कुछ मूव करते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है हमको।
The conductor has a length small L, right? ये लेंथ एल है and resistance is capital R. It slides to the right with the velocity V. The resistance of the conductor and self inductance of the loop are negligible. तो सिर्फ इसी का रेजिस्टेंस है आर और कुछ नहीं कहीं पे भी। The induced current in the loop as a function of separation R between the conductor and the straight wire is how much? ठीक है, हमसे इंड्यूस्ड ईएमएफ पूछ रहा है। Again not at all a difficult question. आप ध्यान से देखिए तो इस करंट कैरिंग वायर की वजह से इस पॉइंट पे, इस रीजन में जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो इनटू द प्लेन होगा, है कि नहीं? Right hand thumb rule, thumb in the direction of current, तो थंब, अ, जो आपका कर्लिंग फिंगर्स है वो दिखाएगा कि यहाँ पे इनटू द प्लेन फील्ड है। अच्छा, अब ये फील्ड कितना है जब ये वायर आर दूरी पे है, ये स्लाइडर जब आर डिस्टेंस पे है इस इनफाइनाइट वायर से, तो फील्ड कितना हो गया? Mu naught I by two pi R. अब आपको अगर इस स्लाइडर से फील्ड पता है, इसका लेंथ पता है और इसका वेलोसिटी पता है, तो क्या हम इंड्यूस्ड ईएमएफ नहीं निकाल देंगे? Motional EMF B L V, right? आपको बी पता है mu naught I by two pi R, L दिया हुआ है, वी, वी दिया हुआ है। So simply this is your answer and this is option number B. So ये अपना क्वेश्चन नंबर 8 है। इसमें हमें कहता है कि आपके पास एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बी है that exists in a direction perpendicular to the plane of a square loop made of metal wires. ठीक है, तो आपके सामने एक स्क्वायर लूप है और मैग्नेटिक फील्ड जो है वो डायरेक्टेड है परपेंडिकुलर टू द प्लेन। ठीक है, तो मान लेते हैं कि इनटू द प्लेन यहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड है। ठीक है, अच्छा और क्या क्या दिया हमें? हमें ये जो वायर है, ये जो येलो कलर की वायर है, हमें उस वायर का डायमीटर दिया है that is 4 M M. That is very interesting. हमें इस बार वायर का डायमीटर भी दिया है, टोटल लेंथ भी दिया है 30 centimetre. The magnetic field changes with time at a steady rate of d B by d t, that is 0.032 tesla per second. ठीक है, the induced current in the loop is close to how much. हमें वायर का रेजिस्टिविटी भी दिया है, इसका मतलब तो श्योर है ना कि हमें वायर का रेजिस्टेंस निकालना है। वायर का रेजिस्टेंस क्या हो जाता है? Rho L by cross section area. Cross section area, ये वाला एरिया मत समझ लेना, this is the cross section area, right. हमने यहाँ पे डायमीटर को अगर डी माना तो वायर का रेडियस आर हो जाएगा which is D by two. So radius is two into ten to the power minus three metres. तो ये सारे वैल्यूज को पुट करना होगा। So this is basically rho L by pi R square, right. तो रेजिस्टेंस का यहाँ पे डेटा पुट करना होगा, डेटा बाद में पुट कर लेंगे, पहले एक फॉर्मूला डेवलप कर लेते हैं सवाल के लिए। अच्छा, हमें इंड्यूस्ड करंट पूछा है तो हमें इंड्यूस्ड ईएमएफ भी चाहिए होगा, हमें इंड्यूस्ड ईएमएफ भी चाहिए होगा, that is basically minus d phi by d t, right. आप ध्यान से देखिए तो ये फाई में क्या छुपा है, यहाँ तो आपको B into cross section area, इसे ए डैश बोल देते हैं, this was the this wire cross section area, और अब जो यहाँ मैंने ए लिखा है that is this area, this area जिससे फील्ड पास कर रहा है, ठीक है। So this is B into A. आप ध्यान से देखिए ये ए तो कांस्टेंट है, वो बाहर आ जाएगा और अंदर आपका बच रहा है simply D B by D T, right. और D B by D T हमें वैल्यू दे रखी है यहाँ पे, D B by D T हमें दे रखा है किस तरीके से चेंज हो रहा है, राइट। अच्छा, तो इंड्यूस्ड करंट कितना हो जाएगा, this is going to be E upon resistance of the wire, यानी कि minus A by capital R D B by D T, D B by D T. अच्छा, इसका एरिया कैसे निकालेंगे, इसका एरिया कैसे निकालेंगे, हमें टोटल लेंथ दिया है थर्टी सेंटीमीटर, यानी कि जो ईच साइड होगा वो आपको हो जाएगा L by four, that is going to be L by four, right. Okay, चारों ऑप्शन देख लीजिए, हमें सिर्फ यहाँ पे मैग्नीट्यूड दिया है, राइट। तो हम यहाँ पे चुपचाप करंट का अगर सिर्फ मॉड देखें तो या राइट साइड क्या है, capital A, capital A is basically your area which is A square which becomes L square by sixteen. So this is your L square by sixteen R D B upon D T, right. And what is R, उसे भी पुट कर लेते हैं sixteen. R is basically rho L by pi R square, so rho L divided by pi R square ऊपर चल जाएगा and this becomes D B by D T. आप ध्यान से देखिए तो एक स्क्वायर और एक ये, ये दो तो आपका कैंसिल हो गया, ठीक है। सो क्या बन रहा है यहाँ पे, we are getting L pi R square divided by sixteen rho and this is D B by D T. अब आपको सिर्फ वैल्यूज़ को पुट करना है। Length is point three, length is point three, pi तो पाई है, रेडियस कितना है two into ten to the power minus three और उसका भी स्क्वायर यानी कि four into ten to the power minus six divided by sixteen times rho, rho की वैल्यू है one point two three ten to the power minus eight multiplied by d B by d T which is zero point zero three two, zero point zero three two, right. इसे आप आराम से सॉल्व कीजिए। ध्यान दीजिए चारों ऑप्शन जो है वो काफ़ी दूर दूर है, तो थोड़ा बहुत स्मार्टली अप्रॉक्सीमेट करके सॉल्व करेंगे, आपको आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सवाल में थोड़ा बहुत तो दिमाग लग रहा है, लेकिन ज़्यादा एट द एंड आपको कैलकुलेशन ही है, तो बीच में ही कोई वैल्यूज़ को मत पुट कर दीजिएगा। बेटर ये रहता है हमेशा कि एक फॉर्मूला पहले डिराइव कर लीजिए और फिर अंत में, एंड में आप सारे वैल्यूज़ को पुट कीजिए, उससे सॉल्व करना ज़्यादा आसान रहता है और मिस्टेक होने के चांसेस कम रहते हैं, ताकि आप एंड में एक बार में ही अप्रॉक्सीमेशन ले, वरना बच्चा बीच बीच में उसे अप्रॉक्सीमेट करते आता है करते आता है और अंत में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा ही अप्रॉक्सीमेशन हो जाता है।
ठीक है, I guess मेरा पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में हमसे कहता है कि एक an EMF of 20 volt is applied at t equals to 0 to a circuit containing in series 10 millihenry of inductor and 5 ohm of resistor. The ratio of the currents at time t equals to infinity and t equals to 4 milliseconds is close to. ठीक है, तो एक डायरेक्ट सवाल है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल है। हमें पता है कि एक LR Circuit में करंट ग्रोथ का जो इक्वेशन होता है that is I is equal to I naught 1 minus e to the power minus t by tau, where tau is your time constant, tau time constant है which is L by R. तो पहले तो हम चुपचाप ये L by R निकाल लेते हैं। L हमको दिया है 10 into ten to the power minus three milli henry है, ध्यान दीजिए this is 5, तो ये आपको कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 2 into ten to the power minus three, right. अच्छा, आई नॉट कितना होता है? आई नॉट होता है आपका steady state current. I naught is basically your voltage upon resistance. तो वोल्टेज 20 है और रेजिस्टेंस 5 है, यानी ये मेरा कितना आने वाला है, 4 एम्पियर। तो इसे लिख दीजिए यहाँ पे 4 1 minus e to the power minus t divided by 2 multiplied by ten to the power minus three. ठीक है, अब ध्यान से अगर आप देखें इसको तो ये कितना हो जाएगा, ten to the power minus three को ऊपर भेजेंगे तो 1000 हो जाएगा, so this becomes minus five hundred T. तो ये तो हमने इक्वेशन निकाल लिया ग्रोथ ऑफ करंट का। अब हमें पूछता है ratio of the current at t equals to infinity and at t equals to 4। ठीक है, सो हमसे पूछता है current at t equals to infinity upon current at t equals to 4 milliseconds, यानी कि 4 into ten to the power minus three second, right. अच्छा, so this is how much, ऊपर में 4 1 minus e to the power minus five hundred t की जगह इन्फिनिटी पुट किया, divided by 4 1 minus e to the power minus five hundred multiplied by 4 into ten to the power minus three. ठीक है, अब ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए तो ये वाला पूरा टर्म जो है वो ज़ीरो हो जाएगा, e to the power minus infinity है बेसिकली, तो ये ज़ीरो हो गया। ठीक है, ये 4 से 4 तो कैंसिल हो जाएगा, तो न्यूमरेटर में आपके पास बच रहा है 1 divided by 1 minus e to the power 500 into four two thousand into this much, ये आपको बनेगा सिर्फ माइनस टू, माइनस टू। ठीक है, इसे थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं, ये e to the power minus two को हम लिख सकते हैं how much, 1 upon e to the power 2, so ये हो जाएगा e to the power 2 upon e to the power 2 minus 1, और e to the power 2 का वैल्यू हमको दिया है 7.389, this is 7.389 divided by 7.389 minus 1, so this becomes 7.389 divided by 6.389, 6.389, right? Uh, this can be taken as, this can be taken as 7.4 divided by 6.4, which is equal to 74 by sixty four, right. और इसे थोड़ा सा आराम से आ, आप सॉल्व कीजिए इसको, तो आप एकदम प्रिसाइसली सॉल्व भी कर सकते हैं। सॉल्व करेंगे तो आपका जो है ऑप्शन नंबर बी आंसर निकल के आ जाएगा 1.15, ठीक है। तो एंड में ही चीज़ों को सॉल्व करना है, बीच में ही वैल्यूज़ को पुट करके वहीं पे सिंप्लीफाई नहीं करना है, राइट। यही पिछले सवाल में भी किया था, ये अभी भी किया है हमने। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ। टेंथ में हमको क्या बोलता है, As shown in the figure, a battery of EMF E is connected to an inductor L and resistance R. बढ़िया एकदम। The switch is closed at T equals to 0. The total charge that flows from the battery bet-, between T equals to 0 to T equals to TC, where TC is your one time constant. हमें पूछता है कि टोटल चार्ज कितना इसमें फ्लो किया है। कोई बात नहीं है, हमें पता है that I is equal to what, I naught, और आई नॉट को अब सिंपली हम लिख सकते हैं E by R, one minus E to the power minus T by tau, और टाउ को यहाँ पे टी सी वेरिएबल लेने बोला है तो हम भी टी सी ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। चार्ज के बारे में पूछा है ना, तो करंट को हम लिख सकते हैं ना D Q by D T, D Q by D T, E by R one minus E to the power minus T by T C, ठीक है। हमें पूछता है कि कितना चार्ज फ्लो किया है ड्यूरिंग दिस टाइम इंटरवल, तो इंटीग्रेट करना पड़ेगा। This is D Q integral E by R one minus E to the power minus T by T C D T, right. Integrate कीजिए फ्रॉम जीरो से लेके टी सी तक, तो लेफ्ट साइड तो आपको आ जाएगा total charge that has flown during this time interval, E by R constant है बाहर निकाल दो, वन का इंटीग्रेशन टी हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, आ, E to the power minus T by T C तो होगा, और डिनोमिनेटर में आया होगा एक minus one by T C, तो वो ऊपर जाके ये प्लस हो जाएगा और यहाँ पे एक टी सी आ जाएगा। Good enough, right. Limit put करना है जीरो से लेके टी सी तक, so this becomes E by R, एक बार टी सी पुट किया यहाँ पे, plus T C E to the power minus T C by T C minus, अब स्मॉल टी की जगह जीरो पुट कीजिए तो ये तो जीरो हो गया, minus T C E to the power minus zero, right. अब आप ध्यान से देखिए E to the power minus zero basically वो वन है, so this is T C minus T C है यहाँ पे और यहाँ पे टी सी, तो ये दो तो खत्म हो गए, कैंसिल हो गए, राइट। ये अपना क्या बच रहा है यहाँ पे, ई बाई आर, एक टाइम कांस्टेंट बाहर है और ये दोनों कट गया तो ई नीचे आ जाएगा, और टाइम कांस्टेंट क्या होता है, एल बाई आर होता है, L by R, so this becomes E L upon R square exponent E, ठीक है। So this is matching up with option number I guess D, D के साथ मैच कर रहा है ना, राइट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ।
क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में हमसे कहता है कि आपके पास एक सीरीज LR Circuit है that is connected to a battery of EMF V. बहुत बढ़िया। If the circuit is switched on at time t equals to 0, then the time at which the energy stored in the inductor, energy की बात की जा रही है, stored in the inductor reaches 1 by n times of its maximum value. अब आप बात समझिए, जब आप एक इंडक्टर और रेजिस्टर को साथ में जोड़ते हैं तो मैक्सिमम उसमें एनर्जी कितना स्टोर होता है, that is depending on the maximum current, और मैक्सिमम करंट उसमें कितना फ्लो करता है, that is basically your I naught, right, I naught. तो इक्वेशन के हिसाब से, इक्वेशन के हिसाब से आपको समझ में आ रहा है कि जो मैक्सिमम एनर्जी फ्लो करेगा that is half L I naught square, half L I naught square, ठीक है। हमसे कहता है time at which energy stored in the inductor reaches one by N times, one by N times. तो उस समय करंट कितना फ्लो किया होगा, मान लेते I, so half L I square is equal to basically one by N times of half L I naught square. ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है? हमने कहा कि उस टाइम, हमसे ये जो टाइम पूछ रहा है, हमने बोला कि मान लेते हैं कि at that time current flowing in the circuit was I, so energy at that time is half L I square and that should be equal to one by N times of the maximum energy that can pass through the inductor. तो यहाँ से half L I half L I तो कट गया, आपको दिखना चाहिए current is equal to I naught by root N, I naught by root N, ठीक है। यानी कि उस टाइम पे current I naught by root N circuit से फ्लो कर रहा होगा। अब लगाइए ग्रोथ वाला फॉर्मूला। ग्रोथ वाला फॉर्मूला क्या बोलता है, I is equal to I naught. So I की जगह सिंपली लिख दीजिए अब लेफ्ट हैंड साइड पे I naught by root N is equal to I naught one minus e to the power t by tau, t by time constant, ठीक है। अब ध्यान से देखिए आई नॉट से आई नॉट तो कट जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, this will become e to the power minus t by tau is equal to one minus one by under root n, which is basically under root n minus one divide by root n. बढ़िया एकदम। अगर हम दोनों साइड्स लॉग ले ले, इस साइड और इस साइड अगर हम लॉग ले ले, तो ये बन जाएगा आपका minus t by tau and this is your log under root n minus one upon under root n, ठीक है। अच्छा, तो टी को इधर रहने दिया, टाउ को उधर भेज दिया, so this becomes L by R, और इस माइनस को भी जब राइट साइड भेजेंगे तो लॉग के अंदर वाला टर्म उलट जाएगा and this will become this. So ये अपना कौन सा ऑप्शन नंबर हो रहा है, this is option number C and option number C is your correct answer. I hope समझ में आया होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में हमसे कहता है कि आपके पास एक सर्कुलर कॉइल है जिसका रेडियस 10 सेंटीमीटर है and it is placed in a uniform magnetic field of this much with its plane perpendicular to the field. मैंने शुरुआत में कहा था कि इस वैरायटी का सवाल 2-3 बार आने वाला है, तो आप देख सकते हैं इसका इंपॉर्टेंस कितना है इस समय। It is rotated at constant angular speed about an axis along the diameter of the coil and perpendicular to the magnetic field so that it undergoes half of rotation in 0.2 second. ठीक है, बहुत क्लेवर है ये लोग, चुपके से हमें टी बाई टू दे दिया है बेसिकली पॉइंट टू सेकेंड्स, तो टाइम पीरियड हो गया इसका point four second. The maximum value of E M F induced in the coil will be how much. ठीक है, इंटीजर बेस्ड क्वेश्चन था ये, हमने सबसे शुरुआत में ही इसको डिराइव कर लिया, हमने ये पता कर लिया था that E M F जो इंड्यूस होगा that is E naught sine omega T, E naught sine omega T, और ये ई नॉट क्या था वो भी हमें पता है, this is B A omega, this is B A omega, right. हमसे यही पूछ रहा है, हमसे ये मैक्सिमम ई एम एफ इंड्यूस पूछ रहा है, so basically B A omega पूछ रहा है। ठीक है, तो चलिए आराम से प्यार से इसे सॉल्व करते हैं। बी की वैल्यू क्या है, 3 multiplied by ten to the power minus five multiplied by area. Area क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, हमें रेडियस तो दिया ही है, so pi r square. 10 centimetre is how much, ten to the power minus one metre, तो उसका square ten to the power minus two, okay, multiplied by omega. ना what is omega, omega is 2 pi by capital T, so 2 pi by capital T and capital T is how much, 0.4 seconds. अब आप थोड़ा सा इसे ध्यान से सॉल्व करें अगर, तो आपको दिखाई देना चाहिए कि यहाँ पे एक पाई है और यहाँ पे एक पाई है। पाई पाई होता है पाई स्क्वायर, और अप्रोक्सीमेट सॉल्व करने कहा गया है तो pi square is approximately equal to 10। ये चीज़ ध्यान रखना है, बहुत जगह काम आता है। So pi into pi is pi square and that is basically approximately equal to 10, right. तो ये, ये कट जाएगा और यहाँ पे हम 1 लिख सकते हैं, 10, तो यहाँ से एक माइनस वन गायब हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास क्या बच रहा है, दिस इज 3, दिस इज, इसको भी काटो यहाँ से, दिस बिकम्स 0.2, डेसिमल हटाया तो ऊपर एक 10 चला गया, so this becomes 5, so 5 into 3 15 multiplied by this is 10 to the power minus 5 and 10 to the power minus 1 which is 10 to the power minus 6. So basically we have 15 microvolt, और इंटीजर था, हमें माइक्रोवोल्ट के टर्म्स में, में बताना है, तो हमारा आंसर होगा इसका 15. 15 is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 में हमसे कहता है कि आपके पास एक लूप है A B C D F, यहाँ पे डायग्राम बना पड़ा है इसका, of straight edges has 6 corners, हमें 6 कॉर्नर्स का कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, the magnetic field in this region is this much, तो बताइए what is the quantity of flux through the loop, right.
फ्लक्स बताना है। हमें पता है वेक्टर फॉर्म में हम फ्लक्स को लिख सकते हैं बी डॉट ए, राइट। तो ये सवाल को हमें इस वेक्टर फॉर्म में ही सॉल्व करना होगा। अब ध्यान से देखिए, अगर ध्यान से देखिए तो ये वाले सरफेस का एरिया और ये वाले सरफेस का एरिया मैग्नीट्यूड के सेंस में एक ही होगा। जितने भी कोऑर्डिनेट्स है आप उसको यहाँ पे इस्तेमाल करके देख लीजिए। ये साइड लेंथ भी 5 है और ये साइड लेंथ भी 5 है, यानी कि मैग्नीट्यूड के सेंस में ये एरिया है आपका 5 into five which is 25, ठीक है। यूनिट नहीं दिया तो यूनिट स्क्वायर फिलहाल के लिए बोल देते हैं, कहीं दिया है क्या यूनिट मीटर्स? नहीं दिया है, लेकिन मान लेते हैं कि मीटर स्क्वायर ही है, ठीक है। अच्छा, मैग्नीट्यूड के सेंस में एरिया 25 है, लेकिन एरिया is a vector quantity, उसका डायरेक्शन भी होगा। ध्यान से अगर आप देखें तो इस वाले का एरिया वेक्टर इधर और ये वाले का जो कि एक्स वाई प्लेन पे है उसका एरिया वेक्टर होगा आपको जेड की तरफ, राइट। सो इसे हमने बोला एरिया 1 वेक्टर और ये हो गया आपका ए टू वेक्टर, राइट। अब ध्यान से देखिए तो हम ए वन वेक्टर को क्या लिखेंगे, मैग्नीट्यूड तो 25 है लेकिन direction along positive Z axis है, यानी कि के कैप। और हम ए टू वेक्टर को क्या लिखेंगे, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के अलोंग है, सो 25 आई कैप। तो आपका फ्लक्स कितना हो जाएगा, B dot A one vector plus A two vector, right. Now B is what, B is three I cap plus four K cap dot A one plus A two. A one कितना है भाई साहब, twenty five K cap plus twenty five I cap. ध्यान से देखिए तो इसका डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, आई से आई चला जाएगा, seventy five plus four K cap dot twenty five K cap, ये आपको हो जाएगा 100। So this becomes 175 and 175 is the answer, ठीक, 175 is the integer answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 में हमसे कहता है कि आपके पास एक फ्लोरेसेंट लैम्प है। In a fluorescent lamp choke 100 volt of reverse voltage is produced, ठीक है। तो ये एक इंड्यूस्ड ईएमएफ है basically. 100 volt of reverse voltage is produced when the choke current changes uniformly from 0.25 ampere to 0 in this much milliseconds. So the self inductance of the choke is estimated to be how much, ठीक है। तो हमें बेसिकली यहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ ही दिया हुआ है, इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ आपको दिया हुआ है और हमसे Self Inductance पूछ रहा है। तो हमको पता है कि E, E is basically minus L D I by D T, तो यहाँ पे del I by del T लिख सकते हैं, राइट। ई की वैल्यू कितनी दी हमें, 100 दी रखी है, माइनस एल हमें निकालना है, delta I final minus initial, so 0 minus point two five whole divided by delta T which is point zero two five into ten to the power minus three. तो ये आपको सवाल का डेटा है, इसे आराम से सॉल्व कीजिए, आपका जो एल का आंसर आएगा that is going to be 10, that is going to be 10 milli henry, milli henry. तो इंटीजर आंसर क्या हो जाएगा इसका? 10 हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा आपको 10। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। ध्यान से देखिए सवाल को, बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल है। इसमें बच्चे साइन का बहुत मिस्टेक करते हैं, इसलिए ये सवाल थोड़ा सा अच्छा है। A part of complete circuit is shown in the figure. At some instant the value of current I is 1 ampere, बढ़िया एकदम, and it is decreasing, शब्द पे ध्यान दीजिए, it is decreasing at a rate of this much. The value of potential difference VP minus VQ is how much? बढ़िया है। तो सबसे पहले तो हमें एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि ये इंडक्टर अपने अक्रॉस जो ईएमएफ इंड्यूस करेगा उसका पोलैरिटी कैसा होता है। मान लीजिए आपके पास ये एक इंडक्टर है और इसमें current left to right flow कर रहा है and this current is increasing with time, this current is increasing with time, तो ये इंडक्टर एक ऐसा ईएमएफ इंड्यूस करेगा that will try to stop और अपोज दिस इंक्रीज। तो जो ईएमएफ इसके, इसके अक्रॉस इंड्यूस होगा उसका पोलैरिटी तो ऐसा ही होना चाहिए, इसका पोलैरिटी ऐसा ही होना चाहिए, राइट, ताकि वो एक करंट ऐसा डेवलप करने का कोशिश करे जो कि इसके इंक्रीज को अपोज करे। ठीक है, तो इस केस में हमको समझ में आता है कि अच्छा पोलैरिटी कैसा होगा। लेकिन मान लीजिए अगर यही करंट समय के साथ डिक्रीज कर रहा होता तो ये इंडक्टर एक ऐसा ईएमएफ प्रोड्यूस करता जो कि इसके डिक्रीज को रोके। सो बेसिकली इसके डायरेक्शन में ही एक करंट प्रोड्यूस करता, एक ईएमएफ प्रोड्यूस करता। सो अब पोलैरिटी कुछ ऐसी होती है। तो ये बात अगर क्लियर हो जाएगा तो ऐसे सवालों में कभी भी कोई मिस्टेक नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक बार इस फिगर को दोबारा से बना लेते हैं। एक इंडक्टर है आपके पास, एक बैटरी है और यहाँ पे एक रेजिस्टर है। This is point P and this is point Q, this is L, this is 30 volt and this is 2 ohm, this is 2 ohm. ठीक है, करंट हमारा इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। सबसे पहले हम रेजिस्टर के अक्रॉस पोलैरिटी मार्क कर देते हैं। रेजिस्टर के across current flows from higher potential to lower, यानी कि ये प्लस रहा, ये माइनस रहा। बैटरी का तो हमें पता है ये माइनस ये प्लस। ठीक है, इस इंडक्टर के अक्रॉस हमें पोलैरिटी बनानी है। तो हमें स-, सवाल में कहता है कि डिक्रीज कर रहा है करंट, करंट इस दिशा में जा रहा था लेकिन वो डिक्रीज कर रहा है विथ टाइम, तो इसके अक्रॉस जो बैटरी प्रोड्यूस होगा, इंड्यूस ईएमएफ बनेगा, उसका पोलैरिटी तो ऐसा ही होगा ताकि इसको सपोर्ट करे, इसके डायरेक्शन में ही करंट वो और दे। ठीक है, बहुत बढ़िया। एक बार ये आपको पता चल गया तो आप पता कर लीजिए कि इस ई का मैग्नीट्यूड कितना है, और वो हमें पता है that is L D I by D T. अब सिर्फ हमें मैग्नीट्यूड चाहिए क्योंकि हमने साइन यहाँ पे डिसाइड कर लिया। Now L की वैल्यू कितनी है, 50 milli henry, so 50 into 10 to the power minus 3, right? And di by dt is this much, that is 10 to the power 2, right? So this becomes 5 volt, this becomes 5 volt, ठीक है। अब लिखिए, अब प्यार से लिखते हैं हम लोग VP minus VQ। आप जब लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे हो तो आपको सबसे पहले एक प्लस ई मिलता है विच इज़ 5 प्लस, फिर से यहाँ पे सबसे पहले आपको प्लस पोलैरिटी मिला सो 30, और जब रजिस्टर के पास आप पहुँचते हैं तो आपको नेगेटिव पोलैरिटी मिलता है, so this becomes minus I into two, I into two, और हमें करंट दिया है 1, so this is 1 into 2 which is 2, this is 35 minus thirty, uh, 35 minus 2 which becomes 33 volt, 33 volt, and this is the final answer, this is the final answer, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट अगर समझ में आ जाएगा तो कभी भी कोई साइन का मिस्टेक नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल को लेके। Last question, this is question number 16, question number 16। Question number 16 में हमें क्या दिया है, आपके पास दो कॉन्सेंट्रिक सर्कुलर कॉइल्स है, कॉइल C1 and C2, ठीक है। तो ये छोटा वाला C1 है और बड़ा वाला जो है वो C2 है। Are placed in the XY plane. C1 has 500 turns, radius 1 centimeter, C2 has 200 turns, radius 20 centimeter. Radius में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, एक 20 है और एक 1 है, तो इसमें हमें कुछ अज्यूम करना पड़ेगा आगे चल के। C2 carries a time dependent current, बाहर वाला जो बड़ा वाला लूप है वो एक टाइम डिपेंडेंट करंट, uh, uh, कैरी कर रहा है which is this much. The EMF induced in C1, छोटे वाले में जो EMF induce हुआ है at the instant t equals to 1 second is 4 by x, तो हमें x की वैल्यू पूछी जा रही है, ठीक है, बढ़िया एकदम। अब आप ध्यान से देखिए, अब अब आप ध्यान से देखिए, मान लीजिए कि इसमें जो करंट फ्लो कर रहा है दैट इज लाइक दिस, ठीक है, डायरेक्शन अपने मन से कुछ अज्यूम कर लिया। अब इस करंट फ्लो करने के कारण बीच में जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ होगा that is going to be into the plane. अब बीच वाले का, अंदर वाले का रेडियस इतना छोटा है कि हम ये अज्यूम करेंगे, हम ये अज्यूम करेंगे कि सेंटर पे C2 के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है that is mu N two I upon two into R two. अब बात को समझ रहे हैं ना, बाहर वाले में टर्न्स भी है, नंबर ऑफ टर्न्स भी है, तो वो भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इस बाहर वाले की वजह से जो सेंटर पे फील्ड है वो इतना फील्ड होगा, और क्योंकि अंदर वाले का रेडियस इतना छोटा है तो हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि सारा का सारा फील्ड इसके अक्रॉस एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। अगर आपको फील्ड पता चल गया C1 के अक्रॉस कितना है, तो क्या हम फ्लक्स नहीं निकाल लेंगे C1 के through? That is B into area of the C1 loop. This becomes Mu naught N two I divided by two R two multiplied by pi R one square, pi R one square. अब ध्यान से देखिए, ये जो हमने फ्लक्स निकाला है वो इस सी वन लूप से निकाला है, लेकिन सिर्फ सी वन के एक टर्न से निकाला। सी वन में क्या एक टर्न है? नहीं, सी वन में भी अपने पास एन वन टर्न्स है, तो आपको यहाँ पे एन वन से भी मल्टीप्लाई करना चाहिए। यहाँ पे एन वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आपका फ्लक्स आ गया, ठीक है। लेकिन हमसे फ्लक्स तो पूछा नहीं, हमसे तो पूछा इंड्यूस्ड ईएमएफ, हमसे पूछा इंड्यूस्ड ईएमएफ। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना हो जाएगा? That is going to be minus d phi by d t, minus d phi by d t. बढ़िया एकदम। अब आप ध्यान से देखिए तो ये कितना हो जाएगा, आ, इसको डिफ्रेंशिएट करना होगा, तो यहाँ पे आई को छोड़ के बाकी सब कांस्टेंट है। So this becomes mu naught N two pi R one square multiplied by N one divided by two R two, and this becomes d I by d t, this becomes your d I by d t, ठीक है। तो इसका डिफरेंशिएशन ही तो यहाँ पे पुट करना है। This becomes mu naught N two pi R one square multiplied by N one divided by two R two multiplied by d I by d t, which becomes ten t minus two, ten t minus two, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे था तो माइनस साइन, लेकिन यहाँ से, यहाँ से साफ दिख रहा है कि four by x negative sign का यहाँ पे कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो हम लोग सिर्फ ई एम एफ का मैग्नीट्यूड ही ले रहे हैं, राइट। अब हमें क्या करना है, टी की जगह पुट कर देना टाइम। टाइम कितना है, कहाँ चला गया भाई, वन सेकेंड, तो टी की जगह वन पुट कर देंगे, टी की जगह वन पुट कर देंगे और बाकी सब डेटा को यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं, ठीक है। तो म्यू नॉट क्या है, आराम आराम से लिखिएगा, four pi into ten to the power minus seven, N two की वैल्यू कितनी है दो सौ, this is pi R one square, R one is ten to the power minus two which becomes ten to the power minus four, N one, N one is how much, five hundred, this is five hundred divided by, divided by two R two, and what is R two, this is two multiplied by ten to the power minus one, और यहाँ पे जब टी की वैल्यू को हम वन पुट करेंगे तो ये आ जाएगा सिंपली एट, ये आ गया आपको सिंपली एट, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या क्या चीज़ें कैंसिल हो रही है, ये फोर टू और टू ये तो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये ten to the power minus one जब ऊपर जाएगा तो इसको लेटेस्ट से थ्री बना देगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक ज़ीरो दो ज़ीरो ये तीन ज़ीरो, तो ये पूरा का पूरा ten to the power minus three गायब हो गया, ठीक है। अच्छा, और क्या क्या है भैया, और क्या क्या है, ध्यान से देखिए यहाँ पे फिर से पाई और पाई का फंडा है, यहाँ पे भी पाई है, यहाँ पे भी पाई है, राइट। तो वो कितना हो जाएगा, pi square, this pi and this pi becomes pi square, यानी कि वो टेन हो गया, and that ten into this zero this becomes hundred. तो वो हंड्रेड जब इसके साथ टकराएगा तो इसे बना देगा फाइव, माइनस फाइव हो गया। सो बेसिकली आपके पास बच क्या क्या रहा है, सब कुछ न्यूमरेटर में ही बच रहा है। This is ten to the power minus five multiplied by this is two मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे जाके 5 है और यहाँ पे एक 8 है, this becomes 40, this becomes 40, right. तो हमारे पास क्या है बेसिकली, हमारे पास बच रहा है 80 into ten to the power minus five, we have 80 into ten to the power minus five, और हमें ई एम एफ निकालना है in terms of milli volt, in terms of milli volt, right. तो हम इसे क्या लिखेंगे, this is 80 into ten to the power minus two, और ten to the power minus three को हमने अगर हटा दिया तो ये टर्म बन गया मिली वोल्ट, तो ये नीचे चला जाएगा, सो दिस बिकम्स 80 अपॉन 100, राइट। तो ये 0 से 0 खत्म हो गया, हमें ऊपर 4 बनाना है तो 2 से ही कैंसिल करना है बस, सो 4 बाई 5 मिली वोल्ट। तो आपको यहाँ से दिखाई देना चाहिए कि ये जो x की वैल्यू है that becomes your 5, that becomes your 5, ठीक है। आई होप सबको ये सवाल अच्छे से समझ में आ गया होगा। So this was the session on electromagnetic induction, जिसमें हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सारे के सारे सवाल किए JEE Main 2020 के, और बाकी PYQs के भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएंगे, जिसमें आपको रोटेशन सेमीकंडक्टर है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, करंट है, राइट, बहुत सारे चैप्टर्स के वहाँ पे PYQs है। और जिन्होंने अब अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सकता है इसे शेयर कीजिए, एंड, uh, या कीप इन टच। हम लोग वीडियोस में मिलते रहेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।